कुलजीत सिंह रंधावा ने आपके टिकट से डेराबस्सी विधानसभा क्षेत्र से जीत हासिल की। वहीं जीत के बाद कुलजीत सिंह रंधावा ने खास बातचीत की हमारे पंजाब से ब्यूरो हेड स्वर्णजीत सिंह से। इस दौरान कुलजीत सिंह रंधावा ने क्या कुछ कहा कि आगे आने वाले पांच सालों में वह हलके के सभी विकास कार्यों को पूरा करेंगे और क्या कुछ कहा कुलजीत सिंह रंधावा ने, आपको सुनवाते हैं।
नमस्कार, Har Khabar देख रहे सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है। एक ऐसा नेता जिसने डेराबस्सी में जीत कर एक नया अध्याय रचा, कुलजीत सिंह रंधावा, जिन्होंने चुनाव इस प्रकार से लड़ा कि डायरेक्ट कांटेक्ट बनाया मतदाता के साथ, और सामने उनके थे दो बार से विधायक एनके शर्मा जो कि अकाली दल से, और सामने थे दीपिंदर सिंह ढिल्लो जो कि कांग्रेस पार्टी थे। हमारे साथ है रंधावा साहब। रंधावा साहब, सबसे पहले बहुत बहुत बधाई आप।
ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਪੰਜਾਬੀਓ, ਹਲਕਾ ਡੇਰਾਬੱਸੀ ਦੇ ਨਿਵਾਸੀਓ, ਧੰਨਵਾਦ ਤੁਹਾਡਾ।
रंधावा साहब, ये कयास लगाए जा रहे थे कि दो बार से एनके शर्मा विधायक हैं और मैंने कोई ऐसा काम नहीं है जो डेराबस्सी हलके में छोड़ा हो, सभी विकास कार्य कर दिए, तो क्या कहेंगे?
ਛੋਟੇ ਵੀਰ, ਉਹਨੇ ਵਿਕਾਸ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਹਲਕੇ ਦਾ ਸਰਵਨਾਸ਼ ਕੀਤਾ। ਜੇ ਹਲਕੇ ਦਾ ਉਹਨੇ ਵਿਕਾਸ ਕੀਤਾ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਇਹਨੂੰ ਪਿਓ ਦੇ ਪੁੱਤ ਨੂੰ ਪੁੱਛੋ, ਕਾਕਾ ਤੂੰ 10 ਸਾਲ 10 ਸਾਲ ਐਮਐਲਏ ਰਿਹਾ, ਤੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕੈਪਟਨ 15 ਸਾਲ ਰਿਹਾ। ਅੱਜ ਡੇਰਾਬੱਸੀ ਦੇ ਹਲਕੇ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ, ਵਰਕਰਾਂ ਨੇ ਅੱਜ 25 30 ਸਾਲ ਪੁਰਾਣਾ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦਾ ਗੜ੍ਹ ਔਰ ਉਹ ਬਰੋਟਾ ਭੰਨ ਕੇ ਸਿੱਟਿਆ। ਇਹ ਡੇਰਾਬੱਸੀ ਦੇ ਲੋਕ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਦੇਖਿਓ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰਨਾ ਕੀ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ। ਪਿੰਡਾਂ 'ਚ ਵੜਨਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਲੋਕਾਂ ਨੇ।
तीनों निकाय में प्रधान कांग्रेस के और दीपिंदर सिंह ढिल्लो को फिर जो है जीत नहीं मिली। रंधावा साहब की मेहनत थी, क्योंकि हमने देखा कि इतनी मेहनत प्रत्याशी, ये नहीं कि आप सामने हैं, क्योंकि वो आपकी तस्वीर हमने सोशल मीडिया पर वायरल होती देखी जब बरसात थी और आप गाड़ी को धक्का लगा रहे थे। क्या मतदाता समझ गया कि असलियत है और ये हमारी आवाज विधानसभा में उठा सकते?
छोटे वीर, मैं किसान का पुत्र हूं, मैं मजदूरी करना जानता हूं। ये लोग तो इसी कमरों में पैदा हुए, इन्हें क्या पता गर्मी ठंड क्या होती है। आज एन के शर्मा अपने अपनी धरातल को नहीं बचा सका, अपने शहर को नहीं बचा सका, उसके लोहगढ़ गढ़ में हमने सन लगाई है। और उस लोहगढ़ जीरकपुर शहर में मैंने उसको हराया। वो मैंने नहीं, केजरीवाल की नीति ने उसको हराया, भगवंत मान के विजन ने उसको हराया। इस बार दूसरी तरफ दीपिंदर ढिल्लों के हालात आप देख रहे हैं। तो आप बोल रहे हो कि तीन जगह उसके कमेटी प्रेसिडेंट हैं, एमसी हैं। छोटे वीरो एमसी थोपे गए हैं, प्रधान थोपे गए हैं। अगर थोपे गए ना होते तो यहाँ से इलेक्शन जीता। मेरे डेराबस्सी के हल्के के लोगों ने बाईस हजार वोटों से इसको हराया।
तो आने वाले समय में क्या जिस हिसाब से आम आदमी पार्टी को बहुमत मिला है, निकाय को क्या ये भी हो सकता है कि भंग कर एक बार साफ तरीके से चुनाव करवाए जाए?
देखो, आम आदमी पार्टी का विजन बिल्कुल क्लियर है, वो अच्छे आदमियों की कदर करता है। आम आदमी पार्टी के बीच में हर एक अच्छे आदमी की जगह है, चाहे वो किसी पार्टी से भी आया हो, लेकिन उसकी नीयत और नीति में फर्क नहीं होना चाहिए। अच्छे आदमी डेराबस्सी में बने रहेंगे, काम करेंगे। जो भ्रष्ट लोग हैं जिन्होंने डेराबस्सी को लूटा और कूटा और आज पीस के गिर दिया, हम उनके कभी पैर नहीं लगने देंगे। आम आदमी पार्टी का विजन क्लियर है, अरविंद केजरीवाल का मिशन क्लियर है कि वो आम आदमी के लिए काम करता। आज मतदान, आज लोगों ने मतदान नहीं किया, मतदान किया, अपनी मत से दान किया और इतना बड़ा बम्पर मार्जिन आज देख लीजिए, पिछले 35 साल में, 40 में कभी इतनी बड़ी वोट बैंक से कभी जीत नहीं हुई जितनी इस बार हुई है।
रंधावा साहब, सबसे पहला काम क्या करवाने वाले हैं, क्योंकि वायदे तो बहुत हैं। आपको क्या लगता है कि आपके विधानसभा क्षेत्र में ये काम तो किसी भी विधायक ने और किसी भी नेता ने नहीं किया, अनदेखी की, और ये मेरी पहली, अ, मेरी प्राथमिकता और मैं इसे करूं?
छोटे वीर, हमारा बॉर्डर का इलाका है, चरमड़ी बॉर्डर, बॉर्डर से पंजाब की हरियाणा पंजाब स्टेट शुरू होती है, हरियाणा खत्म होता है। सबसे पहले गेटवे ऑफ पंजाब है वो, हम इसको गेटवे ऑफ पंजाब बना के रहेंगे। दोनों सरकारों ने सर्वनाश करके हल्के का रख दिया। पानी पीने वाला नहीं है, हॉस्पिटल नहीं है, स्कूल नहीं है। आज हालात क्या है, किसी हल्के में किसी लड़के को जॉब तक नहीं मिली। आज लोग भारत छोड़ के, पंजाब छोड़ छोड़ के बाहर क्यों भाग रहे हैं? इन लोगों की नालायकी की वजह से जा रहे हैं। हम जॉब क्रिएट करेंगे, क्योंकि अरविंद केजरीवाल जी का बिल्कुल क्लियर विजन है कि अपने लोगों को अपने यहाँ नौकरियां दिलवाई है।
अपनी, अपनी जान की परवाह ना करके आप माइनिंग, अ, माफिया के खिलाफ कई बार देखा हमने, आप पहुंच जाते थे वहां और माइनिंग, नाजायज माइनिंग को बंद करवाते थे। जो आपके विधानसभा क्षेत्र में माइनिंग हो रही है उन पर किसी तरह का कोई, अ, नकेल कसेंगे?
अरे भाई साहब, वो तो अपना तामझाम लेके भाग जाएंगे आज, वैसे तो चले गए होंगे। हमें तो उस नकेल कसने की जरूरत नहीं, वो खुद ब खुद नष्ट हो जाएंगे लोग। बहुत डाका डाल लिया डेराबस्सी। अब डेराबस्सी के लोग डेराबस्सी के हक को खाने नहीं देंगे।
रंधावा साहब, चलते चलते आखिरी प्रश्न है, अ, मंत्रालय सुन रहे हैं कि ट्रांसपोर्ट मंत्रालय तो पक्का जो है कुलजीत सिंह रंधावा को मिल सकता है, क्योंकि एक्सपीरियंस भी है आपको और आप नब्ज भी जानते हैं जिस प्रकार से हालात हैं पंजाब में ट्रांसपोर्ट।
छोटे वीर, अरविंद केजरीवाल की नीतियों का आशिक होकर मैं आम आदमी पार्टी में आया हूं। मेरे लिए मंत्रालय लेना अहमियत नहीं रखता। मेरे लिए अरविंद केजरीवाल और हमारे प्रेसिडेंट और हमारे आने वाले मुख्यमंत्री जो बन रहे हैं, हमको वो दिशा निर्देश जो देंगे हम वो करेंगे। हम तो झाड़ू चलाने में विश्वास करते हैं। पार्टी जो फैसला लेगी हमें मंजूर होगा।
अपने, अ, अपने विधानसभा के वोटरों के लिए कोई मैसेज देना चाहें?
मैं डेराबस्सी हलके के वोटर सपोर्टरों को उनका धन्यवाद करता हूं और आपको बेनती करता हूं कि आप विश्वास बना के रखिए। जिस विश्वास से आपने 35 साल बाद अकाली दल की जड़ उखाड़ी है, आपका ये भाई कुलजीत रंधावा डट के आपके साथ रहेगा। कोई जुल्म अत्याचार आज के बाद डेराबस्सी हलके में नहीं होगा। हम किसी अकाली और कांग्रेसी भाई पे जुल्म नहीं करेंगे। हम अपने बाजू में उनको भी लेके आएंगे अपनी विचारधारा के साथ। आने वाले समय के अंदर जब 5 साल बाद छोटे भाई यहाँ चुनाव होगा, हम चुनाव में वोट मांगने जाएंगे, खेसी लेके घर में सोते पड़े होंगे।
और झूठे जो पर्चे हैं वो भी, जो झूठे पर्चों की रिवायत है, झूठे पर्चे।
थैंक यू, थैंक यू. देखो जी, ऐसे है, आम आदमी पार्टी झूठे पर्चे नहीं कराती। हमने किसी के पास पर्चा दर्ज ही नहीं कराना। हम प्यार से सब लोग को गले में लगाएंगे। डेराबस्सी में बहुत कैपेबल, कैपेबल ऐसे पुलिस अफसर हैं जो प्यार से काम कराना जानते हैं, लेकिन ये फोर्सेबली उनको प्रेशर करके धक्का करवाते हैं। वही पुलिस रहेगी, वही मुलाजिम रहेंगे। आनंद करेंगे, राम राज आएगा डेराबस्सी।
आपने देखा किस प्रकार कुलजीत सिंह रंधावा जो कि साफ, जिनके टिप्स पर है कि डेराबस्सी हलके में कि, किन किन चीजों को नकारा गया और जानबूझ कर झूठे एफआईआर दर्ज हुए और उन्होंने कहा चाहे वो अकाली दल का नेता हो, चाहे वो आम आदमी पार्टी का हो, चाहे वो कांग्रेस का हो, किसी के साथ भी भेदभाव नहीं किया जाएगा, खास तौर पर डेराबस्सी विधानसभा क्षेत्र में। और उन्होंने ये जीत का श्रेय अपने वोटरों को देते हुए और साथ ही अरविंद केजरीवाल पर आशिक होने की बात करते हुए कहा, इसीलिए यही कारण है वो आम आदमी पार्टी में आए हैं और आज जीत का परचम लहरा पाए हैं। और अपने पांच साल में उन्होंने ये वायदा किया कि मैं इतने कार्य कर दूंगा कि आगे पांच साल में जब चुनाव होंगे 2027 में, तब मुझे वोट मांगने के लिए नहीं जाना पड़ेगा, मेरे काम को देखते हुए मुझे वोट मिलेगा। बहरहाल ये किस कितने हद तक ये सच्चाई लोगों के सामने आएगी, क्या वाकई में कुलजीत सिंह रंधावा वहां पर खरे उतर पाएंगे, इन सब पर नजर बनी रहेगी। आप देखते रहे Har Khabar. कैमरा पर्सन हरदीप के साथ मैं स्वरन।